आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, एक समतल पृष्ठ क्षैतिज से theta कोण पर झुका झुका है। इस नत समतल के प्रारंभिक बिंदु से v वेग से एक गोली दागी जाती है। इस इस नत तल पर गोली द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम परास क्या होगी? चार ऑप्शन चार ऑप्शन गिवन है, v square divided by g, v square divided by g one plus sine theta, v square divided by g one minus sine theta, fourth हमारा v square divided by g one plus sine theta का होल स्क्वायर। ओके, क्वेश्चन को इस फिगर के थ्रू समझते हैं। फिगर हमारा क्वेश्चन में गिवन नहीं है। ये हमने एक आनत तल मान लिया है जो कि हमारा यहाँ से कितने एंगल पे झुका हुआ है, हमारा यहाँ पे theta एंगल पे झुका हुआ है। ओके, ये हमारा कौन से एंगल पे झुका हुआ है, theta एंगल पे झुका हुआ है। इस आनत तल के प्रारंभिक बिंदु यहाँ से ओ से क्या किया जाता है, एक वस्तु को यहाँ पे जो है v वेग से प्रक्षेपित किया जाता है। तो यहाँ मान लेते हैं नत तल पे जो अधिकतम परास हमारी ओ ए के बराबर है और ये हमारा जो है आनत तल का ये हमारा एक्स अक्ष मान लेते हैं, ये हमारा क्या हो गया वाई अक्ष मान लेते हैं। ओके, अब यहाँ से हमारा जो है एक हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है इसको इस पॉइंट से मिलाएंगे और इस पॉइंट को भी हम यहाँ पे जो है इस पॉइंट को जो है बी मान लेते हैं। ओके, हमें क्या करना है, हमें यहाँ से जो है इसकी ओ ए की अधिकतम वैल्यू कैलकुलेट करनी है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम सबसे पहले यहाँ से हम जो है इसका प्रक्षेप का उड्डयन काल कैलकुलेट करेंगे। उड्डयन काल कैलकुलेट कैसे करेंगे, न्यूटन की गति का समीकरण यूज करेंगे, इसका ऊर्ध्वाधर दिशा में वेग निकालेंगे, ऊर्ध्वाधर दिशा में त्वरण निकालेंगे, उसके बेसिस पर हम जो है यहाँ से उड्डयन काल कैलकुलेट कर लेंगे। फिर यहाँ पे हमारा ये इस क्षैतिज दिशा में, ये आनत तल के क्षैतिज नहीं, इस क्षैतिज दिशा में कोई त्वरण नहीं काम कर रहा, इस दिशा में वेग नियत रहेगा। उस टी टाइम में हम क्या करेंगे, ओ बी की डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे, फिर उसके बेसिस पर हम यहाँ पे जो है ये theta है, यहाँ पे ये समकोण त्रिभुज है, तो ओबी के टर्म में हमारा ओ ए की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, तो वहां से हम जो है ओ ए की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे आनत तल पे ऊर्ध्वाधर दिशा में हमें क्या करना पड़ेगा, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज दिशा में हम क्या करेंगे, त्वरण को सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे। कैसे कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे एक हम दूसरा जो है, यहाँ पे एक दूसरा हम यहाँ पे आनत तल एक अज्यूम कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे एक हमने यहाँ पे दूसरा आनत तल मान लिया है। ओके, और ये क्या हो जाएगा हमारा, इस तरीके से ये हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे हमारी जो अगर यहाँ पे कोई वस्तु रखी जाती है, ओके, अगर ये कोई वस्तु रखी जाती है तो इसका भार हमारा कहाँ लगेगा, ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ लगेगा। ओके, इसका भार हमारा कहाँ लगेगा, इस तरीके से ऊर्ध्वाधर नीचे की तरफ लगेगा। अगर ये यहाँ पे जो है theta एंगल पे अगर ये झुका हुआ है, अगर theta एंगल पे झुका हुआ है तो ये भार हमारा mg हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसके दो घटक डिवाइड कर लेंगे। एक घटक हमारा यहाँ से इस डायरेक्शन में आएगा, ओके, एक घटक यहाँ से इस डायरेक्शन में आएगा, एक घटक हमारा यहाँ से इस डायरेक्शन में आएगा। ओके, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा mg cos theta हो जाएगा, ये mg cos theta हो जाएगा और ये हमारा mg sin theta हो जाएगा। और यहाँ पे हमारा क्या होता है, यहाँ पे हमारा ऊपर की तरफ अविलंब प्रतिक्रिया बल लगता है। ओके, तो इस क्वेश्चन में हमें यहाँ पे इस अविलंब प्रतिक्रिया बल से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जब यहाँ पे वस्तु सतह से संपर्क छोड़ देगी तो अविलंब प्रतिक्रिया बल का कोई रोल नहीं रह जाएगा।
तो यहाँ पे ये क्या होगा, ये आनत तल के ऊर्ध्वाधर दिशा में हमारा एम जी कॉस theta की वजह से हमारा क्या आएगा, त्वरण आएगा, जो कि यहाँ पे ए वाई हमारा कितना आएगा, ये ए वाई जो आएगा ये हमारा माइनस जी कॉस theta के बराबर आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पे हम जो है ये हमारा एफ नेट, यहाँ पे वाई दिशा में हमारा नेट बल होगा, वाई दिशा में अगर हमारा ये नेट बल होगा तो हमारा तुल्य बल होगा, तो यहाँ से हमारा क्या होगा, माइनस वाई अक्ष की दिशा में है, क्योंकि हमने यहाँ पे आना तल पे ये वाई अक्ष लिया है तो यहाँ से बल हमारा निगेटिव हो रहा है, तो यहाँ पे m को हटा देंगे, ये हमारा त्वरण हो जाएगा, क्योंकि F equal to M into A करेंगे तो m कैंसिल हो जाएगा, A Y equal to minus G sine minus G cos theta आ जाएगा, और यहाँ पे ए एक्स इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, माइनस जी साइन theta के बराबर आ जाएगा। ओके, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे त्वरण को कैलकुलेट कर लिया, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस एंगल यहाँ पे ये जो है हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा कितना एंगल दिया है, ये हमारा क्या दिया गिवन है, ये हमारा theta गिवन है। ओके, और हम क्या करेंगे, इस एंगल को कितना मान लेंगे, इस एंगल को अल्फा मान लेंगे, तो यहाँ से ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये वाला एंगल हमारा जो है अल्फा माइनस theta के बराबर हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे इसका ऊर्ध्वाधर दिशा में हमारा क्या हो जाएगा, इसका ऊर्ध्वाधर दिशा में वेग हमारा कितना आ जाएगा, इस v का हमारा जो है आनत तल के ऊर्ध्वाधर दिशा में हमारा वेग कितना हो जाएगा, ये हमारा यहाँ पे जो है अगर ये एंगल हमारा अल्फा माइनस theta हो रहा है तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा v sine alpha minus theta के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे उड्डयन काल को हम कैपिटल टी से डिनोट कर दे रहे हैं, और यहाँ पे क्षैतिज दिशा में इसका जो है वेग कितना हो जाएगा, ये क्षैतिज दिशा में ये वेग हम यहाँ पे जो है फाइंड आउट कर रहे हैं, ये वेग हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा v, ओके ये हमारा वेग हो जाएगा v और ये हमारा अल्फा है, तो ये हम यहाँ से जो है इस क्षैतिज के साथ अगर टोटल एंगल अल्फा है तो ये कितना हो जाएगा, ये v cos अल्फा के बराबर हो जाएगा। तो हमें यही यहाँ पे जो है हमें इस त्वरण की जरूरत है, ये वेग और उड्डयन काल और ये इस वेग की रिक्वायरमेंट है। ओके, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे न्यूटन की गति का दूसरा समीकरण निकाल के ये उड्डयन काल कैलकुलेट करेंगे। कैसे, यहाँ पे हम क्या, न्यूटन की गति का दूसरा समीकरण क्या होता है, एस इक्वल टू हमारा क्या होता है, यू टी प्लस हमारा हाफ ए टी स्क्वायर के बराबर होता है। तो यही समीकरण हम यहाँ पे यूटिलाइज करेंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पे ऊर्ध्वाधर दिशा में विस्थापन हमारा शून्य हो जा रहा है। यहाँ पे अगर प्रारंभिक बिंदु ये है, अंतिम बिंदु ये है, तो आनत तल के सतह पर प्रारंभिक और अंतिम बिंदु आ गए तो ऊर्ध्वाधर दिशा में विस्थापन हमारा क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ये शून्य हो जाएगा। ऊर्ध्वाधर दिशा में हमारा जो वेग है कितना है, v sine v sine alpha minus theta के बराबर है, तो ये v साइन हमारा कितना हो जाएगा, अल्फा माइनस theta इंटू उड्डयन काल हो जाएगा, माइनस हमारा त्वरण कितना है, ये कितना है हमारा जो है ये जी कॉस theta के बराबर है, तो minus one by two into G into cos theta हो जाएगा इंटू कैपिटल टी का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा जो उड्डयन काल कैलकुलेट होकर आता है कितना आ जाता है, टी इक्वल टू हमारा टू वी साइन हमारा कितना हो जाता है, ये alpha minus theta divided by हमारा कितना हो जाता है, ये जी कॉस theta के बराबर हो जाता है। ओके, अब ये आ गया हमारा उड्डयन काल कैलकुलेट हो गया। अब यहाँ से अगर हम इस ओबी की वैल्यू कैलकुलेट करना चाहें तो इस दिशा में हमारा कोई त्वरण, क्षैतिज दिशा में कोई बल काम नहीं कर रहा, तो क्षैतिज दिशा में हमारा त्वरण क्या होगा, वेग हमारा नियत रहेगा। वेग नियत रहेगा तो इस टी टाइम में जो है टी टाइम में जो है ओ बी हमारा विस्थापन कितना हो जाएगा, वेग इंटू समय के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा ओ बी कितना कैलकुलेट हो जाएगा, ओ बी इक्वल टू हमारा कितना है we cos हमारा अल्फा है, ये v cos alpha into T के बराबर हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ से v cos alpha into T, अब टी की वैल्यू यहाँ पे लाके पुट कर देंगे तो ओ बी इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा, we cos alpha into हमारा यहाँ से टू we साइन, ये हमारा कितना alpha minus theta divided by हमारा कितना हो जाएगा, ये कॉस theta के बराबर है, जी कॉस theta के बराबर है। ओके, अब यहाँ से हमारे कितना हो जाएगा, ये ओ बी कितना कैलकुलेट हो जाएगा, यहाँ पे ओ बी इक्वल टू हमारा जो है ये two V square cos alpha into sine हमारा क्या है, sine alpha minus theta divided by हमारा कितना है यहाँ पे, ये जो है जी कॉस theta के बराबर आ गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें इस ओ ए की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ओ ए की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, यहाँ पे हमें जो है ओ बी कैलकुलेट कर लिया हमने, और हमें क्या कैलकुलेट करना है, ओ ए की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारा कर्ण है और ये हमारा क्या है, आधार है। तो कॉस theta वाला फार्मूला अप्लाई करेंगे, O B divided by O A के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, उस त्रिभुज में देखेंगे ओ ए बी, तो हमारा कॉस theta कितना है, कॉस theta इक्वल टू आधार O B divided by O A के बराबर है। तो मीन्स हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओ ए इक्वल टू हमारा जो है ओ बी डिवाइडेड बाई हमारा कॉस theta के बराबर हो जाएगा। ओ बी हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है, तो हमारा ओ ए कितना हो जाएगा, ओ ए इक्वल टू हमारा आ जाएगा यहाँ पे two V square cos alpha into हमारा sine alpha minus theta divided by यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा ये डिवाइडेड बाई जी इंटू हमारा क्या हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर जो है theta के बराबर हो जाएगा। ओके, ये हमारा क्या होगा two V square cos alpha sine alpha minus theta divided by g cos square theta के बराबर आ गया। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ से जो है हमें क्या करना है, हमें जो है इसकी जो है अधिकतम वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ओ ए का हमें क्या करना है, अधिकतम मान कैलकुलेट करना है। ओके, तो पहले हम इसको यहाँ पे थोड़ा अरेंज कर लेते हैं। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ओ ए इक्वल टू हम क्या करेंगे रहे हैं, v square divided by g cos square theta को एक साइड कर लेते हैं। यहाँ पे ये हमारा क्या हो जाएगा, उसके बाद ये क्या two cos two sine alpha minus theta into cos alpha हो जाएगी। ये क्या आ जाएगा हमारा two sine alpha minus theta into cos alpha के बराबर हो जाएगा। ये हमारा क्या आ गया है, two sine A into cos B का फॉर्मूला आ गया। Two sine A into cos B हमारा क्या होता है, sine A plus B into जो है साइन ए माइनस बी के बराबर होता है। तो यहाँ से ओ ए कितना आ जाएगा हमारा वी स्क्वायर डिवाइडेड बाई हमारा जी कॉस स्क्वायर theta. अब ये two sine A into cos B हमारा क्या हो जाएगा, सबसे पहले साइन ए प्लस बी के बराबर होगा, तो साइन ए प्लस बी करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, sine two alpha minus theta के बराबर हो जाएगा। Into sine A minus B करेंगे, यहाँ पे ये क्या करेंगे, यहाँ पे हम जो है ये plus sine A minus B के बराबर करेंगे। तो क्योंकि हमारा यहाँ पे two sine A into cos B के बराबर है तो यहाँ पे हम कितना लिखेंगे, यहाँ ये हो जाएगा plus sine A minus B के बराबर हो जाएगा तो अल्फ़ा अल्फ़ा कैंसिल हो हो जाएगा, सिर्फ़ माइनस theta बचेगा तो ये साइन जो है हमारा माइनस theta के बराबर हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से ओ ए इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा, वी स्क्वायर डिवाइडेड बाई हमारा जो है g cos square theta into यहाँ से हमारा जो है साइन जो है sine two alpha minus theta in in minus जो है साइन theta के बराबर आ जाता है। अब क्वेश्चन में हमें theta तो गिवन ही है, theta हमें गिवन है, v गिवन है, जी गिवन है, तो हमारा यहाँ पे जो है ओ ए यही हमारी क्या है, यही हमारी परास है। अगर इसकी वैल्यू अधिकतम होनी चाहिए तो हमारा किस पे निर्भर कर रहा है, अल्फा पे निर्भर कर रहा है। तो sine two alpha sine two alpha minus theta की वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, अधिकतम होनी चाहिए। तो यहाँ से हमारे जो है आर अधिकतम के लिए जो है आर अधिकतम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आर अधिकतम के लिए हमारे हमारा क्या होना चाहिए कि sine two alpha minus theta, sine two alpha minus theta की वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, ये जो है अधिकतम होनी चाहिए, जो कि हमारी वन के बराबर होगी। अब इस इसकी वैल्यू अगर हम यहाँ पे वन पुट कर देंगे तो ये वन माइनस साइन theta के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा आर मैक्सिमम कितना हो जाएगा, परास हमारी अधिकतम परास कितनी आ जाएगी, V square divided by g cos square theta into हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन माइनस साइन theta के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे कॉस स्क्वायर theta को हम क्या लिख सकते हैं, आर मैक्स हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, V square one minus sine theta divided by हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, जी कॉस स्क्वायर को one minus sine square theta हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पे one minus sine square theta को भी अगर हम यहाँ पे एलिमिनेट करके लिखेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये हमारा जो है आर मैक्स हो जाएगा equal to V square one minus sine theta divided by g, इसको one minus sine square theta को वन प्लस साइन theta लिख सकते हैं हम, into one minus sine theta लिख सकते हैं। कैसे, A square minus B square के फार्मूले से। ये वन माइनस साइन theta हमारा वन माइनस साइन theta से कैंसिल हो जाएगा, तो जो हमारी अधिकतम परास हो जाएगी कितनी आ जाएगी, अधिकतम परास इक्वल टू हमारा जो है V square divided by g one plus जो है साइन theta के बराबर हो जाएगा। तो यही हमारी क्या हो जाएगी, यही हमारी यहाँ पे अधिकतम परास हो जाएगी और यही हमारी जो ओ ए की वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ से हमारा जो है ये जो है हमारा कंप्लीट हो जाता है, R max V square divided by g one plus sine theta के बराबर हो जाता है। अब अगर हम यहाँ पे चारों ऑप्शन को चेक करें तो हमारा कौन सा ऑप्शन यहाँ पे मैच कर रहा है, जो हमारा सेकंड ऑप्शन मैच कर रहा है, इसलिए सेकंड ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।